कोविड की नई गाइड में कोविशील्ड वैक्सीन की दूसरी डोज की अवधि बढ़ा दी गई है। पहले कोविड की कोविशील्ड वैक्सीन की दूसरी डोज छः से आठ सप्ताह के अंतर पर लगती थी, मगर अब यह डोज 12 से 16 सप्ताह के अंतर पर लगेगी। ऐसे में दूसरी डोज की बुकिंग चौरासी दिन से पहले नहीं होगी। इसका update पंजीकरण साइट पर कर दिया गया है। मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर मधु गैरोला के मुताबिक केंद्र सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा दिए गए हैं निर्देशों के बाद अब कोविशील्ड की दूसरी डोज 12 से 16 सप्ताह के अंतराल पर लगेगी, इसलिए दूसरी डोज की बुकिंग चौरासी दिन से पहले नहीं होगी। साथ ही जो लोग कोविशील्ड की दूसरी डोज के लिए 13 मई से पहले पंजीकरण करा चुके हैं तो उन्हें पूर्व कार्यक्रम के अनुसार ही टीके की दूसरी खुराक दी जाएगी। उन्होंने यह भी कहा कि हर किसी को नियत समय पर टीके की दोनों डोज लगवानी चाहिए। 10 मई के से बिना ऑनलाइन पंजीकरण के किसी भी वैक्सीन की डोज नहीं लगाई जा रही है। 45 साल के ऊपर के लोग कोविन पोर्टल या आरोग्य सेतु ऐप पर पहले से ही अपना पंजीकरण करवा लें। कोविन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया बहुत ही आसान है। सेल्फ रजिस्ट्रेशन कोविन वेबसाइट पर जाकर स्वयं रजिस्ट्रेशन किया जा सकता है। पंजीकरण पूरा होने के बाद मोबाइल पर मैसेज आ जाएगा, जिसमें टीकाकरण लगने के बाद स्थान और समय की जानकारी दी जाएगी।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.